ज़ी फाइव पर पूरा एपिसोड फ्री में देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करें।
और हाँ चाची, इस बार आप सस्ते में नहीं छूटने वाली है। हमें बनारसी साड़ी चाहिए, वो भी एकदम असली जरी वाली। हाँ
हाँ हाँ, अपने सारे अरमान पूरे कर लेना, आखिर तुम्हारे भाई की शादी जो है, इसलिए जो चाहिए वो मांग लेना। क्यों जी, बहन का तो पहला हक बनता है ना।
गोपाल, सब्जी देना।
अरे रचना, तुम ऐसे चुपचाप क्यों बैठी हो? देखो जो कुछ ऐटना है ना सब कुछ अभी ऐट लो चाची से, फिर ऐसा मौका नहीं आएगा। हाँ
नहीं नहीं, हमें कुछ नहीं चाहिए।
दीदी, अब तो गुस्सा थूक दीजिए। घर के सबसे बड़े बेटे की शादी है और आप तो जानती हैं ना, आपके बिना ये शादी कितनी अधूरी लगेगी। अब तो पुराने बैर दुख दर्द सब भूल जाइए, मयंक की खातिर।
चलो थोड़ा सा खा लो, सुबह से तुमने कुछ नहीं खाया ना।
मौसी जी, मुझे भूख नहीं है।
झूठी, कब से भूखी बैठी हो और कह रहे हो भूख नहीं। चलो खाओ।
सच में मौसी जी, बिल्कुल भूख नहीं है।
ठीक है, दोनों ही भूखे रहेंगे।
क्या मतलब कि आपने भी कुछ नहीं खाया? ये क्या बात हुई मौसी जी, मुझे भूख नहीं इसका मतलब ये थोड़ी ना कि आप भी भूखी रहेंगी। चलिए आ कीजिए।
नहीं, पहले तुम खाओ।
अच्छा हुआ तुमने कुछ खा लिया बेटा। मन का कष्ट शरीर क्यों भूखे। हम जानते तुम्हें बहुत चोट पहुंची, तो शायद जिंदगी भर तुम्हें तकलीफ देती रहे। मैं सिर्फ दुख इस बात का है कि जो हुआ उसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं, दोष तो हमारे नालायक बेटे का है। बेटा, उसकी बदतमीजी के लिए, उसकी गलती के लिए हम तुमसे माफी मांगते।
नहीं नहीं अंकल, आप क्यों
नहीं बेटा, हम वाकई शर्मिंदा है।
ऐसा मत कहिए अंकल। जब जिससे रिश्ता जोड़ा था उसी ने साथ नहीं दिया तो तो फिर हम दूसरों को क्या दोष दें।
साथ नहीं दिया तो क्या हुआ बेटा, एक बात हमेशा याद रखना बेटा, तुम हमारी बेटी थी और हमेशा रहोगी।
अच्छी लग रही है ना बहुत?
हाँ दीदी देखिए ना कितना सुंदर है।
चाची, ये Gunjan ने ना शादी का सारा का सारा मजा ही चौपट कर दिया। हमारे अच्छे खासे हंसते खेलते घर में फूट डाल दी है।
एक मिनट एक मिनट, आप लोग सब लोग चुप रहिए। हमारी Gunjan दीदी के बारे में कुछ मत बोलिए। हमारी Gunjan दीदी तो आप सबसे अच्छी है और उस चारू से भी।
अरे चुप करो, ऐसे नहीं बोलते।
क्यों? हम सच्ची तो बोल रहे हैं। मयंक भैया की शादी तो Gunjan दीदी से ही होनी चाहिए। Gunjan दीदी is the best.
चुप कर, तब से टप्पर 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 बोले ही जा रहा है। चाची जरा देखो तो सही कैसे कैंची की तरह इसकी जुबान चलती जा रही है। चलो निकलो यहाँ से, निकलो, मैंने कहा ना। अरे ये कोई बात हुई क्या? जरा सोचा है कि लोग क्या कहेंगे, मोहल्ले भर में बातें होंगी। मम्मी जरा सा तो लोगों के बारे में सोचिए।
Gunjan बेटा, तुम कॉलेज नहीं गई?
मौसी जी मेरी मेरी तबीयत ठीक नहीं है।
क्या तुमने हमें बताया क्यों नहीं बेटा? तुम्हें तो बुखार है। जाओ जाकर आराम करो। पानी चाहिए हम ले आते हैं, जाओ।
सीमा चाची, मयंक भैया की खुशियों की नजर उतार लेना, कहीं किसी की नजर ना लग जाए।
अरे मयंक की प्यारी बहना, तुम चिंता मत करो, हमें अच्छे से आता है नजर उतारना।
क्या हुआ Gunjan दीदी, आप रो क्यों रही हैं? बताइए ना Gunjan दीदी, हम सब कुछ ठीक कर देंगे। Gunjan दीदी मैं सब कुछ पता है आप क्यों रो रही हैं। इसलिए ही ना क्योंकि मयंक भैया और आपकी शादी नहीं हुई। पर कोई बात नहीं Gunjan दीदी, हम आपके साथ शादी कर लेंगे। लेकिन आप रोइएगा मत, आप हंसते हुए ही अच्छी लगती हैं।
Hey ma'am, come on, come come.
एक आइडिया है रचना,
क्या?
एक काम करते हैं, तुम्हारे घर जाकर ना किसी बहाने से Gunjan को भी साथ में ले चलते हैं और उसके डार्लिंग मयंक को भी बुला लेंगे।
नहीं नहीं vihaan जी, ऐसे प्लीज मत कीजिए, घर मत जाइए।
अच्छा अच्छा ओके, नहीं जाऊंगा। एक बात बताओ, तुम्हारे घर पे शेर या भूत है क्या? ये सारा प्लान हमने मयंक और Gunjan के लिए बनाया था ना, सो
लेकिन अब अब बहुत देर हो चुकी है, उनका रिश्ता टूट चुका है।
what, it's all over?
हाँ, मयंक भैया अब किसी और से शादी करने वाले हैं।
I can't believe this, really. Uh, It's sad, it's really sad. But don't worry Rachna, हमारे साली साहिबा हैं इतनी स्वीट, उन्हें कोई भी अच्छा लड़का मिल जाएगा। जस्ट रिलैक्स, सब ठीक हो जाएगा। अभी हम घूमने निकले हैं ना, तो just sit back and enjoy the music.
नमस्ते ताऊ जी।
आ, वो वो क्या है ना भाई साहब, चारू का आने का बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन फिर इसने सोचा कि जरा मयंक का एक बार कमरा देख ले ताकि उसे अपने तरह से सजा सके। हमारे कहने का मतलब है कि बात के लिए।
इतनी भी क्या जल्दी, एक बार घर में आ जाएगी तब भी तो कर सकती है ना। खैर आइए बैठिए।
आ, हाँ आइए ना। आ, प्रणाम भाभी जी, आइए ना बैठिए। देखिए ना, आप चारू की बड़ी सासू माँ हैं, हम सबके लिए कुछ ना कुछ थोड़ा सा लेकर आए हैं आ, <laughs> शगुन के तौर पर।
माफ कीजिए, आप सब बैठिए, हमें बहुत जरूरी काम है, हम अभी आए।
हाँ, आ, लेकिन जरा जल्दी आइएगा, हमें आपसे बहुत सारी बातें भी करनी है।
भाई साहब, हम दरअसल इसलिए आए हैं कि जरा पूछ ले कि सब कुछ कैसा होगा, आपको कैसी शादी चाहिए।
आपने तो हमारे मुंह की बात छीन ली, हम भी आपसे यही बात करना चाहते थे।
तो बोलिए, हमारे लिए क्या हुक्म है?
सबसे पहली बात भाई साहब कि शादी में दिन बहुत कम है, इसलिए बेहतर यह होगा कि हम बड़े ही साधारण तरीके से शादी को करें, बिना किसी तामझाम के।
ये आप क्या कह रहे हैं भाई साहब? हमारी तो एक ही बेटी है और इसके बहुत सारे अरमान भी हैं। देखिए भाई साहब, शादी तो धूमधाम से ही होगी और वैसे भी हमारी तो भाई साहब आधी से ज्यादा तैयारियां भी हो चुकी हैं, हमने गहने वहने सब ले लिया है। अब आप ही कुछ बोलिए ना।
हाँ हाँ भाई साहब, हमने तो शादी के लिए हॉल भी बुक कर लिया और सबसे अच्छी बात यह है कि शादी का दिन बहुत ही शुभ लगन वाला मिला है।
भाई साहब, जब आप लोगों ने सब कुछ तय कर ही लिया है तो फिर हमें क्या आपत्ति हो सकती है?
जी फाइव पर पूरा एपिसोड फ्री में देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करें।